जै श्री काल भहरव मैं डॉक्टर श्री तारमणी भाई जी आज आपके समक्ष लक्ष्मी से सम्मंदित एक बहुत तीवर साबर मंत्र का एक प्रयोग एक अनुष्ठान के रूप में आपको प्रदान करने वाला हूँ बहुत ही ध्यान से और बहुत गंबीरता से इस मंत्र को लें क्योंकि कोई भी मंत्र गुरु मुख से ही लेना चाहिए और देख्षा के उपरांथ ही बहुत जदा प्रभावी होता है तो जो देख्षित हैं वो अपने गुरु मंत्र का जो मेरे दोरा दिया हुआ है उसका एक और इस मंत्र के प्रभाव से आप देखेंगे लक्षमी का आगमन होना शुरू हो जाएगा और इसके आगमन के प्रतिक्ष प्रमाण भी दिखाए देंगे आपको बहुत सारे रुकेवे कार आपके बनने शुरू हो जाएंगे कहीं अगर रुका हुआ है पैसा तो उसके आ इस बहुत चल नहीं रहा है बहुत रुका हुआ है तो इस मंत्र के सवालाक मंत्रों से अगर आप उनस्ठान करते हैं तो उसमें भी बढ़ने की संभावना बहुत बढ़ जाती है पर सितिया बदलना शुरू हो जाती है लक्षमी किरपा आना शुरू हो जाती क्यों यह आपको दे रहा हूँ इसमें जो मंत्र है वो साबर मंत्र है और साबर मंत्र की एक खासियत है कि वो जागरत होता है और ऐसे मौके पे ऐसे शुब अपसर पे अगर यह करते हैं इसको तो उसके प्रभाव निश्चिद रूप से दिखते हैं आपको मैं मंत्र बताता हूँ विश्णु प्रिया लक्ष्मी शिव प्रिया सती से प्रकट हुई कामाक्षा भगवती आदी शक्ती युगल मूर्ती महिमा अपार दोनों की प्रीती अमर जाने संसार दोहाई कामाक्षा की आय बड़ा व्याई घटा इस मंदर को आप अगर सवाला करते हैं इसमें आप दूब दीब नवेद देगनेश पूजन इत्यादी करके आप जब पूजन करना शुरू करेंगे तो उससे पहले आप अपने गुरु मंदर का पाट करें उसके बाद गुरु से आग्या लेके आवश्य करें मांसिक गुरुप से पूजन बेटें गुरु से आग्या लें भगवान भैरुप से आग्या लें और उसके बाद इस मंदर का जाप आप सवाला करें भोग में मिश्ठान इत्यादी रखें सफेद खीर का प्रिसाद जरूर बनाएं और जब ये पूर्ण हो जाए चाहिए ये नवरातरों में पूर्ण हो पारा है नहीं हो पारा है जद़ जद़ नवरातरों में सवेयरे रात अधिक सथिक इसका जाप करना शुरू कर दें कि अपनी जूभी समस्याएं हैं उसको बोलते हुए उसकी मुक्ति है तूरन मुक्ति है तू किसी प्रकार की जो आर्थिक कमजोरी है उससे मुक्ति है तू आप संकल बिले के इसको जाब करना शुरू कर दें तो इसके निश्चे दरूप से प्रभाव आपको दिखाए देंगे ही देंगे और इससे सम्मंदित अगर आपको कुछ भी प्रेशन हो जैसे लाल आप आसन यूज करें लाल वस्तर पहनें और सत्य बोलें कम से कम लोगों से बात करें सिर्फ अपनी साधना पर ध्यान दें इससे सम्मंदित कोई भी आपके पास प्रेशन हो मुझसे सीधे नंबर पर सम्प 5555 पर आप संपर कर सकते हैं वर्ट्सअप और कॉल दोनों से समय देखके कॉल करें किरप्या और इससे सम्मंदित आप सवेरी और रातरी दोनों समय मिलाके आप इसका पूर्ण कर सकते हैं ज़ादे ज़्यदा ज़ाप करें और इस जो एक परकार से इसको अमोग मंत्र में बोल सकता हूँ जिसकी कोई काट नहीं हो सकती है इसका पूराड लाब लें। इसमें हवन का जो विधान है उसमें आप सवालाक का दशांस करने के आउशक्ता नहीं है। इसमें आपको ग्यारा माला हवन करना है और वो भी गुलाब के फूलों को घी में बिगो के और उससे आपको हवन करना है। अगर आप चाहें तो अपने संबंधियों मित्रों के साथ भी साधना को साजा कर सकते हैं ताकि वो भी साधना का लाब लें। जय श्रीकाल भरोव प्यार बंदे मत्रीकाल भरोव